Hello friends, आज हम बनाएंगे matar malai ki sabji, वो भी बिल्कुल रेस्टोरेंट स्टाइल में। तो चलें स्टार्ट करते हैं। तो आइए मेरे किचन में मेरे साथ चलें। ये देखिए, मैंने एक कटोरी मटर ली है और मैंने तीन चार छोटी छोटी प्याज थी, उनको मैंने बीच में से कट करके उनकी स्लाइसेस निकाल ली हैं, बिल्कुल इस तरीके से। मैंने कढ़ाई में तेल रख लिया है और तेल हमारा लगभग इस टेबल स्पून से अगर हम चेक करें तो डेढ़ चम्मच है। तेल हमारा जैसे ही गर्म हो जाएगा तो हम वही अपना जीरा डालेंगे। जीरा ही जैसे हमारा तड़कने लगेगा तो हमारा सेकंड स्टेप आप सबको पता है, हम इसमें हींग ऐड करेंगे दो पिंच। हींग के बिना तो हमारी सब्जियां में स्वाद ही नहीं आता, अपना देसी स्टाइल तो हींग से ही होता है। तो इसमें गया हींग, दो पिंच हींग ऐड किया हमने। हींग और जीरा हमारे जैसे ही अच्छे तरीके से तड़कने लगेंगे तो मैंने जो प्याज कट कर कर करके रखी है वो प्याज हम इसमें डाल देंगे। ये देखिए, मैंने इसके स्लाइसेस इस तरीके से निकाल लिए थे। अब हम प्याज को हल्का फ्राई करेंगे। हमें प्याज को सिर्फ इतना फ्राई करना है कि इनका कच्चापन निकल जाए सिर्फ, क्योंकि हम इन प्याज़ों को थोड़ा क्रंची रखेंगे, क्योंकि जब प्याज हमारी क्रंची रहेंगी ना तो उसका टेस्ट अलग ही आता है सब्जी में। तो हमें बिल्कुल इसको फ्राई नहीं करना है कि ज़्यादा फ्राई करना है, इसको बस हल्का फ्राई करना है ताकि इसका कच्चापन हमारा निकल जाए बिल्कुल। अब जो मैंने मटर थी मेरे पास एक कटोरी, वो मटर डाल देंगे हम इसमें। ये देखिए, और मटर को भी हम प्याज के साथ फ्राई करेंगे कुछ सेकंड्स के लिए, सिर्फ कुछ सेकंड्स के लिए ही हम इन्हें फ्राई करेंगे। अब इसमें मसाले ऐड करेंगे, आधा चम्मच हल्दी पाउडर, आधा चम्मच लाल मिर्च पाउडर और आधा चम्मच धनिया पाउडर। मसाले हम सब्जी के अकॉर्डिंग ऐड कर रहे हैं, क्योंकि देखिए सब्ज़ी हमारी कम है तो मसाले भी हम कम ऐड कर रहे हैं। अगर आपको स्पाइसी स्पाइसी सब्ज़ी अच्छी लगती है तो आप मसाले अपने अकॉर्डिंग ऐड कर सकते हैं। और एक चम्मच ऐड किया हमने अदरक लहसुन का पेस्ट, मतलब ये कुटा हुआ अदरक लहसुन है। कुटे हुए अदरक लहसुन का भी टेस्ट अलग ही आता है। तो इसे भी अच्छी तरीके से मिक्स करेंगे हम मसालों के साथ। अब मैंने ये एक मीडियम साइज़ का टमाटर था उसे कद्दूकस कर लिया है, इसे भी हम अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे।
अब जाएगा हमारा नमक। ये तो आपको पता ही है, टमाटर के बाद ही हम नमक ऐड करते हैं। उससे क्या है, हमारी सब्ज़ी अच्छे तरीके से पकती है और टेस्ट भी बहुत अच्छा आता है। अब हम इसको ओनली एक से डेढ़ मिनट के लिए कवर करके रख देंगे। एक से डेढ़ मिनट हमारा हो चुका है, हम अपनी सब्ज़ी को चेक कर लेते हैं। ये देखिए, टमाटर भी अच्छी तरीके से पक चुका है, उसने भी अपना पानी रिलीज़ भी कर दिया, मसाले भी अच्छे तरीके से पक चुके हैं हमारे। अब इसमें डालेंगे हम आधा चम्मच गरम मसाला। अभी रेस्टोरेंट स्टाइल सब्ज़ी बनाए और उसमें गरम मसाला ना हो तो कैसे टेस्ट आएगा। ये मैंने दो चम्मच फ्रेश मलाई ली है, मैं मेज़रमेंट दिखा देती हूँ। ये दो चम्मच, ये दो चम्मच मैंने फ्रेश मलाई ली है। अब समय आ गया है मलाई डालने का, तो हम इसमें डालेंगे मलाई और मलाई को भी अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे। मलाई हमेशा नमक डालने के बाद ही डालें, जब नमक हमारा अच्छे तरीके से मसालों में पक जाए। इस बात का आप हमेशा ध्यान रखें कि मलाई जब भी डालें तो हमें नमक पकने के बाद ही मलाई डालनी है। इसे अच्छे तरीके से मिक्स करेंगे और इसको भी कुछ सेकंड्स के लिए हम पकाएंगे। ये देखिए, मलाई भी हमारी अच्छे तरीके से पक चुकी है, सब्जी हमारी हो चुकी है बिल्कुल तैयार। अब हम इसे करेंगे धनिए से गार्निश इस तरीके से। बिल्कुल देखें आ गया ना रेस्टोरेंट वाला कलर बिल्कुल सब्जी में। ये देखिए, इसे भी करेंगे हम मिक्स और अब इसे निकाल लेते हैं हम अपने बाउल में। ये देखिए फ्रेंड्स, matar malai ki sabji हमारी बिल्कुल तैयार है। आप इसे मेरे तरीके से बनाएं, आपको बहुत पसंद आएगी और आप एक बार नहीं इसे बार-बार बनाएंगे। तो अगर आपको मेरी रेसिपी अच्छी लगती है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thank you.